आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसेसरीज़ के बारे में, जो कि आपको हीरो एक्सट्रीम की कंपनी से ही मिलती है अगर आप हीरो Xtreme 160R को परचेस करते हो। Hello guys, this is me Aman Sharma back again with a new fresh video of Technical Bhopal YouTube channel and today's video is all about Hero Xtreme 160R accessories. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसेसरीज के बारे में, जो कि आपको हीरो एक्सट्रीम की कंपनी से ही मिलती है अगर आप हीरो Xtreme 160R को परचेस करते हो। इसके बारे में जो है आपके मन में बहुत सारे जो है क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्योंकि जो भी अभी तक हीरो Xtreme 160R की पिक्स आई एंड वीडियोज़ आई हैं उसमें आपको ज़्यादातर जो है tyre hugger देखने को नहीं मिला है, सारी गार्ड आपको अवेलेबल नहीं है, लेग गार्ड आपको अवेलेबल नहीं है। तो आप सभी के मन में यही क्वेश्चन आ रहे हैं कि ये हमको अगर इतने प्राइसिंग दे के नहीं मिलेंगे तो क्या मतलब है। तो मैं आपको सबसे पहले ये चीज़ पूरी तरीके से क्लियर कर दूं ये क्वेश्चन कि आपको इस गाड़ी में एसेसरीज देखने को मिलने वाली है। पहली बात जो है, ये Hero Xtreme 160R 160 सीसी की गाड़ी है। इसके अंदर आपको 160 सीसी का बहुत ही बेहतरीन इंजन मिलता है, जो कि 4.7 सेकंड्स में 60 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड पकड़ लेता है। मतलब कि 0 टू 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड सिर्फ 4.7 सेकंड्स में। अच्छी खासी इसकी जो है पिकअप पावर है। ये गाड़ी डिज़ाइन करी गई है जयपुर के अंदर, मतलब कि हमारी खुद का जो है स्वदेशी ब्रांड है। यहाँ पर अगर मैं इस चीज़ की बात करूँ इसकी डिज़ाइनिंग की, तो बहुत ही बढ़िया इसकी जो है डिज़ाइन है। अब जब ये गाड़ी का इन्होंने कॉन्सेप्ट रखा तो इसके बाद इन्होंने अपनी गाड़ी की एसेसरीज पे काम करना चालू किया। तो आप सभी को मालूम है हीरो मोटोकॉर्प के चैनल पर आई थी हीरो Xtreme 160R की जो गाड़ी है पूरी, इसका रिव्यू। यहाँ पर आपने जो है चेक किया, कमेंट्स आप अगर चेक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे कमेंट्स मिलेंगे जिसमें हीरो से मांग कर रहे हैं कस्टमर्स कि इसमें ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, इसमें ये नहीं दिया या वो नहीं दिया। तो ये हीरो ने सबसे पहले ना इस चीज़ को पूरा का पूरा एक गाड़ी को रखा, देन अपने कस्टमर्स से जो है इसकी जानकारी ली कि कस्टमर्स को इतनी प्राइस में गाड़ी में क्या-क्या चाहिए। यहाँ पर कस्टमर्स ने अपने कमेंट्स लिखे, उसमें से मैं भी हूँ, मैंने भी कमेंट लिखा था कि इस गाड़ी के अंदर ये नहीं है क्या सर, ये अवेलेबल नहीं है क्या, एंड मैंने INSTAGRAM पर भी उनसे बात करी तो मुझे यहाँ पर ये चीज़ मालूम चली कि इन्होंने उस हिसाब से इस गाड़ी में जो है सारी चीज़ें अवेलेबल करी हैं। इसकी एसेसरीज ही उन्होंने आपके नीड के हिसाब से बनाई है। अब इस गाड़ी के अंदर जो है आपको एसेसरीज क्या मिलने वाली है उसके बारे में अपन बात कर लेते हैं। इस गाड़ी के अंदर आपको लेग गार्ड मिलने वाला है, इस गाड़ी के अंदर आपको tyre hugger देखने को मिलने वाला है, सारी गार्ड रहेगा, आपका फुटरेस्ट रहेगा, जो पिलियन है उनके लिए फुटरेस्ट भी रहेगा। एंड इस गाड़ी के अंदर सिर्फ आपको जो इंजन काउल है वो नहीं मिलने वाला है, बिकॉज ये कॉम्यूटर सेगमेंट की गाड़ी है एंड ओवरऑल ये बहुत ही रोबोटिक डिज़ाइन में आई है, थोड़ा सा आयरन मैन वाला जो है गाड़ी को लुक प्रोवाइड किया गया है, तो इंजन काउल जो है इस गाड़ी पर नहीं जम रहा है, इसलिए इस गाड़ी के अंदर आपको इंजन काउल प्रोवाइड नहीं किया गया है। बाकी अगर मैं बात करूं सीट कवर्स की, सीट कवर नेट की पीछे जाली जो आती है वो सब आपको जो है कंपनी फिटेड एसेसरीज में ही मिलेगा। अब क्या है कि अभी जैसा कि आपको पैंडमिक जो चल रहा है, क्राइसिस वो तो अभी भी चल रहा है, बट जैसे ही लॉकडाउन लिफ्ट हुआ तो इसके बाद जो है सबसे पहले गाड़ियों को डिलीवर किया गया। गाड़ियाँ जब शोरूम में शोकेज हो गई तो गाड़ी की बुकिंग जो है बहुत ही ज़्यादा होने लगी, गाड़ी की जो है डिलीवरी हो गई, तो उनसे यही बोला गया कि आपको एसेसरीज हम जो है फ़ोन लगाकर आपको बुला लेंगे एंड आपको वो एसेसरीज जो है प्रोवाइड करवा देंगे, जिसमें ये सारी एसेसरीज जो है आपको रहेंगी। एंड अगर आपसे मैं अगर बात करूँ इसकी एसेसरीज की, तो इनकी क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी तो बहुत ही बढ़िया रहने वाली है।
देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है तो बिल्ड क्वालिटी बढ़िया ही रहेगी। जिसमें से हीरो का जो tyre hugger है इसमें आपको हीरो का एनवलप भी देखने को मिलेगा, तो इसको एक बहुत ही बढ़िया लुक प्रोवाइड करता है। अगर मैं अपने पर्सनल पर्सपेक्टिव से बोलूँ तो जब मैं इसकी रिव्यू वीडियो बनाई थी जब तो इसमें आपका जो लेग गार्ड होता है वो तो नहीं था, बट यहाँ पर आप देख सकते हो इस इमेज में कि यहाँ पर आपको लेग गार्ड अवेलेबल है, तो लेग गार्ड बहुत ही बढ़िया लग रहा है एंड डैशिंग लग रहा है। विदाउट लेग गार्ड गाड़ी जो है जम नहीं रही थी एंड बहुत ही अच्छा सा एंड स्पोर्टी आपको इसके अंदर लेग गार्ड इंस्टॉल किया है हीरो एक्सट्रीम 160R के अंदर। अगर मैं बात करूं इसके आपके बैक साइड में tyre hugger के बारे में, तो यहाँ पर आप देखो बिना tyre hugger के भी गाड़ी बहुत ही अच्छी लग रही है, बट tyre hugger लग जाएगा तो बहुत ही बढ़िया लुक प्रोवाइड करेगी। एंड जहाँ तक अगर मैं बात करूँ तो अपाचे एंड एनएस से काफ़ी ज़्यादा जो है गाड़ी के अंदर बदलाव किए गए हैं कंपनी की तरफ से। मतलब पुरानी एक्सट्रीम को अगर हम लेके इस एक्सट्रीम की ओर चलें तो, क्योंकि अगर आप और भी ज़्यादा टीवीएस और अगर बजाज की कंपनी देखोगे तो वो अपनी गाड़ी की जनरेशन में ज़्यादा चेंज नहीं करी है। bs6 में भी जो है ज़्यादा चीज़ें चेंज नहीं है, वैसा का वैसा इसका जो है कॉन्सेप्ट रखा गया है। लेकिन इस गाड़ी के अंदर फीचर वाइज बहुत ही अच्छा करा गया है, जैसे कि आपका जो सारी गाड़ी है वो भी अच्छा लेवल तक उन्होंने जो है करा है कवर अप। तो ये कुछ हीरो एक्सट्रीम 160R की एसेसरीज थी जो कि आपको इतनी प्राइसिंग में सारी एसेसरीज जो अवेलेबल हैं वो बहुत ही बढ़िया प्राइस में अवेलेबल हैं एंड बहुत ही बढ़िया जो है गाड़ी का ओवरऑल लुक है। आप जरूर से मुझे INSTAGRAM पर फॉलो कर लीजिएगा, Technical Bhopal ऑफिशियल आपको यूजर नेम यहाँ पर नजर आ रहा होगा एंड लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी के साथ दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना एंड कमेंट करना अगर आपकी कोई भी क्यूरी हो। चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक और न्यू फ्रेश वीडियो में, till then take care, bye bye.